नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी अच्छी होंगी। जैसे ही सरकार का बदलाव हुआ है तो युवाओं की उम्मीदें काफ़ी सारी हैं कि छोटी मोटी सभी भर्तियां आ जाएं तो हर एक वर्ग, दसवीं पास वाला है, बारहवीं पास वाला है, ग्रेजुएशन वाला है, एमए वाला है, तो अपने अपनी भर्ती को पकड़कर तैयारी करके अपना सिलेक्शन लेना चाहता है। लेकिन इसी बीच जो कांग्रेस सरकार थी उसके अंदर भी, और अब भाजपा सरकार बदली तो उनसे भी उम्मीदें हैं। एक भर्ती है नायब नायब तहसीलदार भर्ती, जो इससे पहले राजस्थान में नहीं हुई थी डायरेक्ट। पीछे उसके काफी सारे कयास लगाए जा रहे थे कि भर्ती नायब तहसीलदार की डायरेक्ट भर्ती होगी। ये बहुत अच्छी बात है, डायरेक्ट होती है, ठीक है। पद बता रहे हैं 225, क्या है वास्तविकता, इस बात पे चर्चा करेंगे। वीडियो को देखो, पूरा सुनना है। एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, क्या इस भर्ती की वास्तविकता है, उस पर पूरी चर्चा करूंगा। तरीके से बात को सुनना है। अगर आप वास्तविकता के अंदर विश्वास रखते हैं और आप ईमानदारी के साथ मेहनत करते हैं किसी भर्ती के लिए और तैयारी करना चाहते हैं, चाहे इस भर्ती किसी और भर्ती की, और एक आप स्टूडेंट है, स्टूडेंट वो होता है जो सीरियस होकर हर भर्ती के बारे में सही और सटीक जानकारी ले, धैर्य बना के रखे और आगे तैयारी करे। अगर आप सिर्फ टाइम पास के लिए ये वीडियो देख रहे हो तो फिर ये देखने का कोई मतलब नहीं है। आप घूम रहे हो, यहाँ घूम रहे हो, कभी और कहीं चले गए, कहीं और कहीं चले गए, ये जानने के लिए होगी नहीं हुई, क्योंकि इधर जगह जगह भटकने से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। फिर दिशाहीन हो जाओगे, और जो व्यक्ति दिशाहीन हो जाता है उसका कोई लक्ष्य उसको दिखाई नहीं देता। जब लक्ष्य दिखाई नहीं देता तो वो भटकता रहता है। इस भर्ती को लेकर काफी चर्चा का विषय कुछ दिन पहले भी बना रहा था, लेकिन इस भर्ती को लेकर काफी सारे बच्चे हैं वो लगातार व्हाट्सएप के द्वारा हमसे जुड़े हुए हैं, अलग अलग प्लेटफॉर्म पर तो पूछते रहते हैं। लेकिन पहले मैं इस पर वीडियो डाल रहा हूं और क्या वास्तविकता इस पर मैंने पूरी छानबीन और जितने भी जहां से हो सकता है वो पूरी जानकारी जुटाई, वास्तविकता में क्या हो सकता है इस पे चर्चा करेंगे, कुछ बातें करेंगे। इसमें क्या ग्रेजु क्या सिलेबस आएगा, क्या योग्यता है, इसके ऊपर मैं चर्चा नहीं करूंगा। मैं सिर्फ भर्ती के ऊपर बात करूंगा कि भर्ती आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक। अच्छा, एक बात और थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं। देखो कहाँ गया, एक मिनट। ये एक भास्कर के द्वारा रिलीज किए गया कटिंग है, भास्कर के द्वारा ऑफिशियल आपके सामने, जो कांग्रेस सरकार थी उस समय का ये है, महीने दो महीने पहले का मान के चलो। और इसमें क्या बोला गया था, इसमें यह बताया गया था, बात को सुनना, बात को सुनना अगर वास्तविक तक तक पहुंचना है तो, कि तहसीलदार की सीधी भर्ती आरपीसी के द्वारा 50% पदोन्नति से बनेंगे, यानी 50% पद हैं वो किससे भरेंगे, पदोन्नति से भरे जाएंगे। लेकिन बच गए 50%, उसमें वरिष्ठ पटवारी है उसके पद को समाप्त किया गया है, उसके पद को समाप्त किया जाएगा। और डायरेक्ट देखो सीधी भर्ती तहसीलदार की होगी। ये इसमें कहा गया था कि जो कि नायब तहसीलदार की भर्ती जो नाम है, यानी साफ साफ इसमें यह बात बताई गई थी कि ये भर्ती होगी और इस प्रकार की भर्ती होगी जिसमें 50% तो सीधा डायरेक्ट बनेंगे, जिसमें कोई पेपर वगैरह नहीं, जिनका प्रमोशन होना है पदोन्नति के द्वारा, और 50% है वो पेपर के द्वारा लिखित परीक्षा आप देकर उसमें अपना एक सीट पक्की कर सकते हो, आप नायब तहसीलदार बन सकते हो। ऐसी फिलहाल पहले हमारी भर्ती नहीं हुई थी। अदर राज्यों में हमें देखने को मिलती है, अलग अलग राज्यों में कहीं है ऐसी भर्तियां चल रही है, और हमारे राजस्थान में ये पहली बार होगा अगर ऐसा होगा तो। एक और मैं कटिंग पर बात करना चाहूंगा जो कि लगभग ये भी पुरानी है, महीने दो महीने की, ज़्यादा नहीं, ये साथ साथ की कटिंग कि आचार संहिता। अच्छा, आचार संहिता की ये पिछले महीने की बात है कि 225 नायब तहसीलदार की जो भर्ती है वो अटक गई है। यानी इस भर्ती के बारे में फिर से दैनिक भास्कर ने उजागर किया कि ये भर्ती अटक गई। क्यों अटकी थी, इस बात पे चर्चा कर रहे हैं। कह रहा है कि राज्य में 225 नायब तहसीलदार पद होने वाली थी और विधानसभा चुनाव आगे जिसके चलते ये मिल गई। इन पदों की वित्तीय व प्रशासनिक स्वीकृति राजस्व विभाग से नहीं मिली थी। इस बात को चर्चा करेंगे क्योंकि इस भर्ती को वित्तीय स्वीकृति नहीं मिली। जो भर्ती वित्तीय स्वीकृति प्रदान हो जाती है जिस भर्ती को, उसको तो 110% करवाना ही पड़ता है सरकार को, चाहे कोई सी हो। वित्त विभाग जब स्वीकृति प्रदान कर देता है, लेकिन इस भर्ती को वित्तीय स्वीकृति प्रदान नहीं की गई थी। भर्ती आ गई थी, यानी इस पे पूरा काम चल रहा था और फाइनल फैसला भी हो चुका था और वित्त विभाग से नहीं, क्योंकि आचार संहिता लग गई थी, सारे काम अटक गए थे। नतीजा इन पदों की अभ्यर्थना राजस्थान आरपीएससी आयोग को नहीं भेजेगी, आरपीएससी को इसके अभ्यर्थना नहीं भेज पाई, क्योंकि अगर वित्त विभाग स्वीकृति देता तो भेज देते। इसका मतलब तो बात ठीक है कि भर्ती आने वाली, तभी इस प्रकार की बातें हैं। प्रदेश के विभिन्न कार्यालय नायब तहसीलदार की कमी को देखते हुए राजस्व मंडल ने 225 पदों पर 225 पदों पर भर्ती के एक प्रस्ताव राजस्व विभाग को भेजा गया था। प्रस्ताव पर आगे कार्रवाई नहीं हो पाई थी क्योंकि आचार संहिता लग गई और स्वीकृति नहीं मिली, जिसके चलते इसमें नहीं हुई थी। और इसमें वरिष्ठ पटवारी का पद को समाप्त किया गया, जिसके चलते ये हुआ। अब बात को समझना, ये तो दैनिक भास्कर द्वारा उजागर की थी। अब आप एक बात बताओ मेरे को, मैं यहाँ ये नहीं कहूंगा इसकी योग्यता क्या है, इसका सिलेबस क्या है, कौन भर सकता है, कब भर्ती आएगी, ऐसी कोई बात नहीं करूंगा। मैं कोर्स लॉन्च कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, ऐसी कोई बात नहीं करूंगा। मैं इस भर्ती की वास्तविकता तक जाना चाहता हूं। एक छोटी सी एक बात बताओ मेरे को, आप आप वाकई में तैयारी करना चाहते हैं नायब तहसीलदार की, बहुत बढ़िया है, है ना, कि धुआं कब उठता है? मैं वास्तविक तक जाना, धुआं तभी उठता है जब आग लगती है। अगर आप स्टूडेंट तो ईमानदारी से सुनेंगे, धुआं तभी उठता है जब आग लगी है। और अब एक बात बताओ, धुआं उठ रहा है, कहीं आग लगी है, तो हम क्या करते हैं? दो प्रयास हमारे होते हैं।
हमें पता है कि आग, धुआं उठ रहा है तो इसका मतलब आग लगी, तो हम दो प्रकार की तैयारी करते हैं। फायर ब्रिगेड फायर ब्रिगेड उसको बुला लेते हैं या पानी की व्यवस्था करते हैं कि भी आग लग जाए तो हम बुझा लेते हैं। सपोज that आग बुझ गई है, नहीं लगी, थोड़ी बहुत लग के बंद हो गई, तो आपने जो फायर ब्रिगेड को बुलाया है क्या वो खराब हो गई? आपने पानी इकट्ठा किया वो वेस्ट चला गया? नहीं ना, हो सकता है वो आगामी कहीं और आगजनी होती तो वहां पर काम आएगा। इस बात से क्या समझते हैं आप? नायब तहसीलदार की भर्ती है, आपको पता है कि राजस्व विभाग की भर्ती है और आरएस लेवल की भर्ती मान के चलो, आरएस लेवल की भर्ती है ना, आरएस में क्या आता है? ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट जीके सारा कुछ भरा हुआ उसमें जीके। कल को ये भर्ती आती है, सपोज दोनों पहलू में बताऊंगा, कल को ये भर्ती आती है और आप तैयारी लग जाते हो और फायदा आपको हो गया, बड़े तरीके से आपने तैयारी कर ली, क्या पढ़ना पड़ा? जीके, इसके अलावा तो कुछ नहीं है। अच्छा, कल को अब वित्तीय स्वीकृति मिली नहीं है, सरकार नहीं आई है, ये वित्तीय स्वीकृति प्रदान करने में कब तक कार्य कर रही है वो एक अलग बात है। कल को ये भर्ती नहीं आती है, देखो मैंने आने का कहा, अगर ये भर्ती आती तो आप तैयारी करोगे तो आपको बेनिफिट होगा, आप नायब तहसीलदार बन जाओगे। अब स्टूडेंट के मन में ये सबसे बड़ी संशय रहती है कि सर ये भर्ती नहीं आई तो, तो नहीं आई तो मेरे को एक बात बताओ आप कमेंट सेक्शन में, आपका कौन सा घाटा हो गया, आपके कौन सा नुकसान हो गया बताओ, आपकी कौन सी भैंस मर गई ये नायब तहसीलदार की भर्ती नहीं आई तो? क्या आपने जो पढ़ा, जो तैयारी की या जो कोर्स भी अगर कहीं से लिया होगा आपने, अगर तैयारी की है और भर्ती नहीं आई इस, तो फिर आपके कौन सा नुकसान हो गया? क्या वो आपकी तैयारी की हुई काम नहीं आएगी कि ये बताओ पहले तो। जो आपने जीके पढ़ा है तो जीके राजस्थान की हर भर्ती के अंदर आता है या अदर सब्जेक्ट पढ़े तो वो क्या नहीं। तो जो स्टूडेंट होता ना, वो आज का स्टूडेंट बड़ा भ्रमित है। क्यों भ्रमित है? क्योंकि वो दस जगह नहीं सौ जगह इधर घूमता है उधर घूमता है, हजार जगह तैयारी तो वो नहीं करता, लेकिन वो इस चक्कर में रहता है कि भर्ती आएगी, कितने पदों पे आएगी, कब आएगी, पेपर कब होगा, कौन करवाएगा, नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं, सिलेबस क्या होगा, हजार तरीके की बातें पूछेगा। जबकि वो एक ख्याली पुलाव होते हैं, उसका कोई लेना देना नहीं होता। एक स्टूडेंट को इतना है कि उसे पता लग गया कि इस इस प्रकार की एक भर्ती आ सकती है और इसमें जो सब्जेक्ट है वो कोई उसके पहले पढ़े हुए नहीं, ऐसा नहीं है या नए नहीं है, समझ रहे हो इस बात को, पढ़ने से वो काम है। तो भर्ती आने की संभावना है क्योंकि बात पीछे हो चुकी है और इसको वित्तीय स्वीकृति मिलनी थी, तो वरिष्ठ पटवारी का पद समाप्त किया गया था, जिसके चलते भर्ती तो होने की संभावना है। मैं दोनों, अगर भर्ती की संभावना है तो निश्चित रूप से वित्त विभाग स्वीकृति कब तक प्रदान करेगा वो एक अलग बात है। हो सकता है कि महीने में भर्ती आ जाए, हो सकता है कि थोड़ा समय लग जाए, समय भर्ती भी बड़ी होगी। तो इस बात से आप क्यों दरकिनार कर रहे हैं अपने आप को कि सर आएगी तब तैयारी करूंगा, नहीं आई तो सर मैं क्या करूंगा। आपके मन में एक ही संशय है कि आएगी कि नहीं आएगी। मैं हमेशा कहता हूं कि एग्जाम डेट एग्जाम डेट मत खेलो।
एग्जाम डेट एग्जाम डेट मत खेलो, सिलेक्शन कोई और लेके जाएगा, आप एग्जाम डेट एग्जाम डेट खेलते चले जाओगे। अब भर्ती का खेल भी यही है कि सर भर्ती आएगी कि नहीं आएगी। भी आपका काम है पढ़ना, जो सब्जेक्ट पढ़ोगे वो इस भर्ती में काम नहीं आई या इस भर्ती ये भर्ती नहीं आई तो किसी और भर्ती में काम आ जाए, आरएस का दे लेना ना, समझ रहे इस बात को। तो भ्रमित नहीं होना है। मैं क्या कह रहा हूं, कोई और वीडियो क्या बना रहे हैं, तो मैं बिल्कुल भ्रमित करने के लिए नहीं बना रहा ये वीडियो। मैंने तो डायरेक्ट बोला है, मैं ये नहीं कह रहा कि इसमें ग्रेजुएशन बेस होगा, इसमें फलाना होगा, इसमें सिलेबस होगा, इस पे चर्चा ही नहीं कर रहा। मैं इस भर्ती की वास्तविकता को आपको मैं सजग कर रहा हूं कि भर्ती आने की संभावना है, क्योंकि आग लगी है, धुआं उठा तभी हम कह सकते हैं ये चर्चा का विषय बनी है। स्वीकृति वित्त विभाग से नहीं मिली है क्योंकि वरिष्ठ अध्यापक वरिष्ठ पटवारी का पद समाप्त किया गया, तो जिसके चलते इस भर्ती को निकालना पड़ेगा आरपीएससी के द्वारा। समय लग सकता है, हो सकता है इंस्टेंट ये भर्ती आ जाए, तो तैयारी करने में आपका क्या जाता है, तैयारी करने में आपका क्या जाता है। भारत से आगे है अमेरिका। अमेरिका आज शक्तिशाली देशों में क्यों है? अमेरिका जैसे देश है, रूस जैसे देश है, जापान जैसे, वो विकसित है और हम आज भी विकासशील हैं। बहुत से देश है विकासशील हैं। विकसित और विकासशील में फर्क क्या होता है पता है? आज से दस साल बाद कोई हमला होता है, उसमें कौन से हथियार काम में आएंगे, बड़ा हमला हो गया तो अमेरिका जैसा देश पहले से दस साल बाद होने वाली घटना को पहले से तैयार रखता है हथियार बनाकर कि पता नहीं दस साल बाद भी अगर हमला हो तो हम पहले से प्रिपेयर हैं। विकासशील में क्या हो रहा है कि हमला होगा तब हथियार बनाएंगे, हमला होगा फिर हम हथियार बनाएंगे, दोनों में डिफरेंस है कि नहीं? यही चीज आपके साथ हो रही है। भर्ती आएगी तो तैयारी करेंगे, नहीं आई तो नहीं करेंगे। किसका क्या जाता है? किसी टीचर का कुछ नहीं जा रहा है, जाएगा सब आपका, आपका समय, आपका पैसा, सब कुछ आपका। तो ये जो समय है ना, बड़ा महत्वपूर्ण है। भर्तियां तो खूब आ जाए, ये आ जाए, मतलब हजार प्रकार की भर्तियां आ जाएगी। जब आप तैयार ही नहीं हो उसके लिए, क्या आपका सिलेबस कंप्लीट है, क्या आपके सब्जेक्ट क्लियर है, क्या भर्ती आने से आप सिलेक्शन ले सकते हो? अब अंदर से आवाज आती है कि हाँ सर ले सकता हूँ, तो, तो अच्छी बात है। और मुझे नहीं लगता कि ये आवाज है, क्योंकि आप कर क्या रहे हो, आप तैयारी तो कर नहीं रहे, आप भ्रमित हो रहे हो। तो भर्ती की यही वास्तविकता है कि भर्ती आना निश्चित रूप से, जहां तक मैंने कुछ माध्यम से बातचीत की और कुछ भर्तियां, जैसे पशु परिचर की भर्ती पहले तो नहीं आई थी कभी, आई थी क्या पशु परिचर की भर्ती? नहीं आई थी ना। किसने सोचा पशु परिचर की भर्ती के बारे में? आ गई आपके सामने, फॉर्म भी स्टार्ट हो गए। अब अगर इस प्रकार से पशु परिचर पशु परिचर की भर्ती की बात उठती ना, तब आप कहते सर ये भर्ती आई नहीं थी कभी, ये कैसे होगा? तो सेम ये ये मान के चलो ना, सेम ऐसी भर्ती है। तो जरूरी नहीं होता कि जो भर्ती चल रही वो नई भर्ती कुछ नहीं बन सकती। विभागों में जगह खाली होती है, कुछ फेरबदल हो सकते हैं, समझ रहे इस बात को? तो वास्तविकता तो ये है कि आपको तैयारी करनी चाहिए।
और जो ये पढ़ोगे ना, इसमें पढ़ना क्या है, वही राजस्थान जीके, वही राजस्थान की ज्योग्राफी, वही कल्चर है, वही हिस्ट्री है, मैथ है, साइंस है, रीजनिंग है, ऑलमोस्ट जितने भी सब्जेक्ट आते हैं वो लगभग आरएस में वही तैयारी करनी होती है। राजस्व विभाग की भर्ती इसमें काम आ जाएंगे, भर्ती आगे नहीं आई तो फर्स्ट ग्रेड दे लेना, सेकंड ग्रेड REET दे लेना और पटवारी वीडियो सब कुछ आने वाला है। तो आपका जाना कुछ नहीं है, तैयारी करते हो तो, नहीं करते हो तो फिर टाइम तो जाना ही जाना है। तो मेरी बात को आप समझे होंगे। अगर आप एक स्टूडेंट है ना तो बड़े धैर्य बनाकर ठंडे दिमाग से सोचना, जो बात मैंने बताई वो सही है कि नहीं। अब आपके ऊपर क्या आपको विकसित बनना है या आपको विकासशील रहना है। सिलेक्शन यूं ही नहीं होता। हम समझते हैं यार फलाने का सिलेक्शन हो गया, यार मेरा नहीं हुआ, फलाने का सिलेक्शन हो गया। पहले उससे पूछना कि सिलेक्शन बातों से नहीं होता, मेहनत करता और मेहनत भी सही दिशा में होती है। सफलता एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन एक दिन जरूर मिलती है अगर हम लाइन में लगे रहे। समझ रहे इस बात को? मंदिर में एक बहुत लंबी लाइन लगी होती है, हम सोचते हैं यार धूप ज़्यादा है, ठंड ज़्यादा है, तो एक मिनट हम लाइन से हटकर वेट करते हैं, एक घंटे बाद हो सकता है कि लाइन छोटी हो जाए। हम इस सोच को लेकर हम बाहर हट जाते हैं कि बैठ जाते हैं कहीं देर, कमर दर्द होने लग गई, एक घंटे बाद देखते हैं वो लाइन डबल हो जाएगी, फिर आपको जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो इस प्रकार की अगर आप स्टूडेंट हैं तो मेरे हिसाब से फिर आप स्टूडेंट नहीं हैं, फिर आप वास्तविकता में नहीं जी रहे, एक कल्पनाओं में जी रहे हैं कि आएगी तो भर्ती पढ़ लेंगे, सिलेक्शन हो जाएगा। फिर ना तो घर वालों के पैसे खराब करो, ना खुद का टाइम खराब करो, कोई धंधा ढूंढ लो और काम करना स्टार्ट कर दो, बढ़िया सा रोजी रोटी बनेगी बढ़िया तरीके से। और आपको सच्ची मेहनत और ईमानदारी के साथ करनी है और सिलेक्शन लेना और अपने आप को साबित करना कि I can do it, मैं कर सकता हूँ, तो लग जाओ, चाहे ये भर्ती हो चाहे कोई और भर्ती हो। उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको जो बातें थी वो सही बताई हैं या गलत, जो भी आपको लगे आपकी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में दे देना। अच्छा लगा तो अच्छा बता देना, बुरा लगे तो बुरा बोल देना, कोई दिक्कत, दोनों ही खुले हैं आपके पास ऑप्शन, ठीक है। हमारा काम था आपको वास्तविक से रूबरू करवाना, ठीक है। और इसमें आगे भर्ती आएगी तो डिटेल वीडियो हम बना देंगे इस पर, बाकी आप समझदार हैं, भर्ती आएगी तो सभी बना देंगे डिटेल वीडियो तो, है ना, नोटिफिकेशन आ जाएगा तो। और यही उम्मीद है, और व्यक्ति को हमेशा आशावादी रहना चाहिए, निराशावादी नहीं होना चाहिए। उम्मीद पे दुनिया कायम है, है ना, उम्मीद पे दुनिया कायम है, आशावादी रहना चाहिए। भर्ती आएगी तैयारी करते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत।